गुद मॉर्निंग बटा गुद मॉर्निंग चलो अम एराथन वीडियो को आगे बढ़ाते हैं अब तक हमने ओवरेट टॉपिक कर लिया इसके बाद दूसरी के बेस पर करते हैं एक्टिविटी बेस्ट कोस्टेग ठीक है चले बेटा नेक्स्ट टॉपिक के बात करते हैं हम एक्टिविटी बेस्ट कोस्टेग एक्टिविटी बेस्ट कोस्टेग ठीक है चलो एबी सी कहते हैं इसको ओवरेट का एक रिफाइन फॉर्मेट है संशोधित फॉर्मेट है ओव क्या मता ध्यानते देए ओवरेड के टॉपिंग में अब भी हमने क्या सीखा था कि सर सारे खर्चे कंपनी के ओवरेड बात आरे ये टोटल कॉस निकालने की तो जब टोटल कॉस निकालते हैं किसी भी प्रोड़क्ट की तो मैटीरियल का खर्चा आइडेंटिफाइड होता है है ना लेबर का खर्चा आइडेंटिफाइड होता है डिरेक्ट एक्सपेंसीज भी वैरिबल ओवरेड भी लड़ाई कहा आती है फेक्ज ओवरेड की है ना तो फेक्ज ओवरेड हमारे क्या होते हैं रेंट इलैक्टिसिटी सैलेरी डैप्रिशेशेशन ये सारे खर्चे मह केस लेकर बाठते हैं है ना मैं आपको एक बात देखा दू परानी शीट जर एक बार को है ना सारे खर्चे हम जैसे रेंट है एरिया बाइस बाठते है इसमें प्रोडॉक्शन डिपार्मेंट में और सर्विस डिपार्मेंट में ये प्रोडूस करते हैं ये सर्विस देते प्रडॉक्शन को लाइटिंग लाइट पाइंट के साब से पावर ठीक है अब यह सारे खर्चे हमारे जहां से सुना हमें क्या कर रहा हूं यह टोटल खर्चे आगे डिपार्मेंट एगे इसमें खुजड़ी है रेंट भी है एलेक्टिसीटी भी है डेप्रिशेशन भी है सल बेस ले लिया कौन सा मशीन आवर वला इन सारे खर्चों को मशीन आवर के साब से बाट दिया या इन सारे खर्चों को लेबर आवर के साब से बाट दिया या इन सारे खर्चों को बराबर बराबर बाट दिया कॉन्टिटी में या डिरेक्ट मेटिरियल कॉस्ट या डिरेक पर चार्ज कर दिया ठीक है तो सर क्या कमी थी इसको इस सिस्टम में चलो भई इस कमी को मैं जरा देखते हैं ठीक है हम क्या कहते हैं मैं पहले एक्जाम पर लेता हूँ फिर लिखवाँगा ओके मैं यह कहता हूँ मान लो मेरे पास fixed overhead बहुत असान है द्यान से सुनना बहुत और यह topic पहले final बता अब इंटर में आया fixed expenses मान लो ओके हमारे पास रेंट है जैसे रेंट है suppose मैं कहता हूँ 1 lakh रुपीज ओके है ना salary है बहुत द्यान द्यान सुनना suppose salary है ठीक है 2 lakh रुपीज ओके आब मान लो हम कहते हैं एक example लेते हैं मारूति कंपनी का ठीक है उसमें खर्चा है wheel balancing का expense है किसका wheel balancing का expense है wheel balance करके देते हैं ओके इस टाइब के खर्चे सपोज 10 lakh रुपे ओके सरफ एक example ले रहा हूं मैं आपको है ना ठीक है और चलो बाकी अदर्स ठीक है भी तो टोटल आगे मेरे पास 15,000,000 ठीक बात है आप यह 15,000,000 हमने overhead के topic को बोलते हैं traditional system इसको नहीं लिख देते हैं versus traditional system जो अब तक करते हैं वर्सेज ट्रेडिशनल सिस्टम ट्रेडिशनल का मलब जो हम ओवरेट के टॉपिक में पढ़कर आएं इस 15 लाग को हमने क्या किया था टिक है डिपार्मेंट A में बाटा डिपार्मेंट B में और C में वो सर्विस जबार में बाटा वो यहीं आ गया मान दो तो यह खर्चे हमने बाट दिये बेस लेकर डिपार्मेंट में बाट समझ रहे हो तो सब खर्चे बेस लेकर बाट दिये सपोस डिपार्मेंट A में बेर पास आए 10 लाग रुपे यहाँ पर आए 3 लाग रुपे यहाँ दो लाग रुपे तोटल 15 लाक रुपा बाट दी हमने base लेकर अब यहाँ पर मैं quantity बना रहा हूँ product ठीक है एक लाक unit ठीक है एक लाक unit और एक लाक unit तो हमारा burden आ गया fixed overhead per unit 10 लाक divided by 1 लाक 10 लाक divided by 1 लाक तो एक पर burden आ गया 10 रुपे का per unit है ना यहाँ पर आ गया 3 रुपे per unit यहाँ पर आ गया 2 रुपे per unit बस समझ मैं आ गई ठीक है इस हजाब से total cost मैटेरियल लेबर plus profit पर product की price बता रहा हूँ अब मुझे लगा यह product परना ज्यादा cost आ रही है और कहिना के loss आ रहा है समझ रहे बात को यह इनका L2 product था और यह बाकी के product तो इन्हेंने देखा यार यह तो वह यह product पर बहुत ज्यादा cost आ रही है material प्लस labor करके और बेच पानी रहे इतने में तो हमें तो loss हो रहा है तो sir कम करो product को कुछ ऐसा diesel लेने की बात आ रही थी तो management account कहते है रूप को sir एक बर हमें भी जरट समय दो दो दिन का हम आपको बताते है तो उन्होंने क्या देखा कि sir खर्चों में न main part किसका आ रहा है main part किसका आ रहा है wheel balancing का ठीक है तो ये देखा कि sir ये बताओ ये तो wheel balancing का खर्चा है ये कहां कहां हो रहा है तो ये observe किया इन्होंने कि sir a product में ठीक है हम ये एक महिने का खर्चा है हम a product मे b product मे c product मे पुल मिलाकर 100 बार wheel balancing करते है 100 बार wheel को balance करते है तीनों product में समझ रहे हो और a में तो हम करते ही नहीं है जरूती नहीं होती ठीक है b में हम करते है b में हम करते है 60 बार और c में करते है 40 बार समझ रहे हो तो management accounting का देखो sir ये थोड़ा सा गलत costing हो रही है कि आपने पूरे 15 लाक रुपे के खर्चों अपने अपने basis आपसे बाट दिया ठीक है और सारे खर्चे फिर product पर डाल दिये सारे खर्चे फिर आपने product पर डाल दिये तो कही ना कहीं है एक तरीके से misappropriate हो रहा है यानि यह दो लाक रुपे यह दो लाक रुपे यह बाग रुपे ठीक है अपने respective activity के साब से बाटो मतलब 10 लाक रुपे को पहले अब देखो कि 100 बार के लिए 10 लाक रुपे खर्च कर रहे हो जहांते देखना हम क्या करना चाहरे है 100 बार हमने काम किया 100 टाइम्स आपने वील बैलेंसिंग किया तो खर्चा कितना आया 10 लाक है ना भई तो एक बार अगर मैं वील बैलेंसिंग का खर्चा एक बार वील बैलेंसिंग करूँगा तो कितना खर्चा आएगा मेरे पास कितना खर्चा आएगा मेरे पास 10 लाक रुपे यह आएगा मेरे पास एक बार का खर्चा यह आएगा मेरे पास एक बार का खर्चा, तोटल आपका 10 लाग का खर्चा हुआ नहीं भी तो 100 बार के लिए तो एक बार के लिए 10जार तो इसका मतलब ए प्रोडक्त में जब आपकी वील बैलेंसिंग हो इने जही है तो ए में क्यों जाए और बी में जादा ओरी है तो B में जादा जाए और C में कम और यह तो कम जाए इसका मतलब अगर मैं इसको रिशेडूल करूँ इसको अगर मैं रिशेडूल करूँ ठीक है भी तो मेरे पास वील बैलेंसिंग का खर्चा तो मेरे पास वील बैलेंसिंग का खर्चा A में नहीं आना चाहिए है न और B में कितना आना चाहिए 60 बार का 10 जार किसाब से 6 लाख ठीक है और C में आना चाहिए 4 लाख और फिर बाकी के खर्चे बटने चाहिए ऐसे इसका मतलब इस हिसाब से करोगे तो A की कॉस्टिंग हमारी कम आईगी और B और C के बढ़ जाएगी जो की True Costing होगी बात समझ में आगी तो ऐसे ही तो मैंने एक्जामपल ही है सरफ एक पार्ट का तो सर इन ऐसे हम क्या करें डिपार्मेंट में खर्चों को एक ही रेट से न बाटे हम डिपार्मेंट के खर्चों को बाइफर्गेट करने एक्टिविटी के साब से और फिर उनको एक्टिविटी के साब से बाटे यानि जिस प्रोड़क्ट में आपकी कोई अक्टिविटी नहीं है उस प्रोड़क्ट में उस अक्टिविटी का बर्डन नहीं जाना चाहिए जेस प्रोडक्ट में जादा एक्टिविटी है उस प्रोडक्ट में उस एक्टिविटी का बर्डन जादा जाना चाहिए जेस प्रोडक्ट में कम एक्टिविटी है उस प्रोडक्ट में उस एक्टिविटी का बर्डन कम जाना चाहिए ना कि सारे ओरेट को एकरेट से बाढ़ दे कि भी सबको एकठा करके मशीन ओर रेट से बाढ़ दो नहीं ठीक बात है तो अब हम इसको लिख देते हैं क्या क्या जहते हैं traditional method में हाज इं traditional method ठीक है अल ओवर्वेड्स बूस अल ओवर्वेड्स ओव एडिपार्मेंट ठीक है जिसमें रन्ट आगया लेक्रिसिटी आगयी वील बैलेंसी का खर्च आगई स्टोर का खर्च आगया सारे ओवरेड ठीक है are distributed distributed यहनि absorbed absorbed on a single basis on a single basis ओके सारे खर्चे जोड़ कर ठीक है वो बाठते हैं base wise वो base बहुत ज़्यादा realistic नहीं होते ना अब जैसे wheel balance के साथ से बाठते हैं तो सारा हमने कोई और base ले लिया होगा तो a में आ गया होगा ठीक है फिर a में सारे खर्चे machine over के साथ से बाठते होगे labor over के साथ से बाठते होगे एक blanket rate से बाठते होगे हमने क्या करा होगा blanket rate ले लिया होगा ठीक है उसे साथ से मैंने बाठते होगे सारे कर्चे इसको बोलते है traditional method पर अब हम क्या करते है अब हम क्या करते है ABC में अब हम क्या करते है ABC में इसमें हम एक काम करते हैं कि सारे खर्चे पहले bifurget करते हैं कि कौन-कौन से खर्चे ऐसे हैं जो activity oriented है उनको फिर activity के साथ से बाठते है जिस product में ज्यादा activity ही वहाँ ज्यादा खर्चे उस activity के जिस product में कम activity उस product में उस activity के कम खर्चे ठीक है तम क्या करते हैं आजी bifurget break up break up all overheads break up all overheads ठीक है between according to the according to their activity according to their activity सारे खर्चे बाठते हैं activity के साथ से break up करते हैं ठीक है their related activity their related activity ठीक है and then and then charged अब यहीं से हम charge करते हैं direct product पर पहले हम department में बाठते हैं department से एक rate लेकर product पर बाठते हैं यहाँ पर क्या था पहले expense को हम बाठते थे department में फिर department से एक rate लेकर product पर आते थे समझें अब यहाँ क्या खर्चे हम हाँ खर्चों को activity के साथ से बाठते है and then charged to product product पर charge करो directly charge to product directly department वाला काम ठोड़ दो ठीक है according to according to consumption of activity according to consumption of activity activity की consumption के साथ से बाठते हो मतलब means if a product if a product consume high activity अगय कोई product जाध activity थी कंसुम कर्रा है then that product that product should absorb should absorb थीक है अगर कोई product जाधा activity थी कंसुम कर्रा है that product should absorb अगर कोई product जाधा activity कंसुम कर रहे है तो वह उस activity के ओड़ेट का बड़ेन जाधा अब्सौर्ब परेगा that product should absorb higher amount of overhead higher amount of overhead of that activity अगर कोई product जाधा activity कंसुम कर रहे है तो वह उस activity का बड़ेन जाधा अब्सौर्ब करेगा if a product consume low activity अगर कोई product low activity कंसुम कर रहे है ठीक है if a product consume if a product consume no activity तब low activity कंसुम कर रहे है then that product that product should absorb should absorb low part low part of overhead only of that activity उस activity का समझ के बात बात बहे है और अगर हम बात करें if a product consume no activity अगर एक प्रोड़क कोई activity कंसुम नहीं कर रहे है ठीक है भी then that product then that product should not absorb should not absorb एक है अगर आप्रोड रहे है अप्रोड आप्रोड़क का इसको बोलते हैं हम activity based costing इसको बोलते हैं हम activity based costing ठीक है अगर किसी product में activity consume नहीं हो रही तो उस activity का burden उस product में नहीं जाना चाहिए अगर किसी product में higher activity consumer है तो उस activity का burden उस product में जाना चाहिए ठीक है इसको बोलते हैं activity based costing मतलब सारे overheads को हम क्या करते हैं बाइफर्गेट करते हैं activity wise ठीक है activity wise बाइफर्गेट करते हैं और फिर हम direct product पर charge करते हैं कि यह कहलाता है आपका ABC system कि ट्रेडिशनल में क्या होता था कि हम सारे overheads को पहले हम department में बाठते थे बेस लेकर उनके और फिर वहां से एक rate लेकर single rate लेकर फिर product पर डालते थे single rate लेकर तो इसमें कहीं ना कहीं गलती हो जाती थी कि अगर किसी product में कोई activity नहीं हो रही तो overhead उस product पर आता था उसका तो जिस वज़े से हमारा decision होता था गलत हो जाए तो इसमें से traditional का संशोधित पार्ट हो गया activity based cost इसे real cost समझ माती है true cost ठीक है बेटा चला फटा फट इसको note कर लो फिर आगे चलते हैं चलते है बेटा अब ABC में खर्चों को हम activity के साफ से bifurcate करेंगे ठीक है और फिर activity मालब जिस product में ज्यादा activity उसमें उसका खर्चा ज्यादा तो base लेके चलेंगे हम activity का तो इस purpose के लिए हम खर्चों को activity के साफ से बाटेंगे और फिर यह देखेंगे कि वो खर्चा कौन से activity से related है यह कि देखेंगे कि वो खर्चा कौन से activity से related है ठीक है तो जहांदे देखो हम क्या करते है एक्टिविटी का base लेके चलोगे activity का base लेके चलोगे मतलब जैसे वील बैलेंसिंग का है तो कितनी बार वील बैलेंसिंग करी उसके साफ से बाटोगे उसको बोलोगे आप cost driver उससे क्या बोलोगे आप cost driver कोई नया नाम नहीं है cost driver जैसे rent area wise बाटते थे वो उसको cost driver ही कह रहे है जिस base पर खर्चों को आप product से identify करोगे direct उस base को cost driver कहते है क्यों सर यह नाम क्यों दिया यह नाम कैसे बढ़ा driver का मतलब क्या होता है जो गाड़ी चलाता है मतलब जो passenger को उसकी मंजिल तक पहुंचाता है वो driver होता है driver means जो passenger को उसकी मंजिल तक पहुंचाता है वो driver होता है अब यहाँ पर मेरा base यहाँ पर मेरा जो base है मुर्म कितनी बार मैंने वील बैलेंसिंग करी कितनी बार मैंने मशीन को साफ किया वो बेज बेरा खर्चो को प्रोडुक्त तक पहुंचाएगा उस बेज को बोलते है कॉस्ट ड्राइवर कॉस्ट ड्राइवर मेंज क्या हुआ ऐलोकेशन बेज cost driver means allocation base ठीक है जिसकी सायता से with the help of with the help of which जिसकी सायता से with the help of which we can absorb we can absorb charge overhead of activity overhead of activity to directly to product अला अपर्में वेनी बातरा directly product बातरा फॉर एक्जाम्पल ध्यान से दिनो ज़रा फॉर एक्जाम्पल मैं कहता हूँ ठीक है setup का खर्चा है अब यह ध्यान से सुनते चले जाना setup का खर्चा है सर जी setup होता कि पहला तो यह बताएगे machine की oiling cleaning greasing जब operator machine पैठता है तो अब पहले साफ करूँ मैं पहले पूरा कपड़ा साफ करूँ कपड़े से machine को उसमें oiling करूं ग्रीसिंग करूं और फिर टेस्ट करके फिर देखू machine is ready तो मेरा metal खरा हो जाएगा ठीक है वो setup कर लाता है oiling cleaning और ग्रीसिंग तो अब मैंने यह product बनाना है उसके saw unit उससे पहल जादा बाद साफ करोगे उस product पर उतना ज्यादा burden आएगा तो उसको बोलते हैं number of setup इसे क्या बोलोगे number of setup के साफ से बाट दोगे setup को नाम दूसरा दे सकते है production run ठीक है बात समझ में आ गई मतलब क्या हुआ जैसे मानलो a product है ठीक है a के बनारों मैं 100 unit b के बनारों मैं 200 unit ओके तो a के 100 unit बनाने के लिए a के 100 unit बनाने के लिए मैंने machine को 10 बार साफ किया b के 200 बनाने के लिए b के 200 बनाने के लिए मैंने मानलो 30 बार साफ किया या मानलो मैंने 5 बार साफ किया और C के भी बनाए मैंने 400 यूनिट उसके लिए मैंने मशीन को साफ नहीं किया उसमें जरूत नहीं थी तो भाई जो सेट अप का खर्चा होगा है ना वो कुल मिला कर हम कहेंगे कि 15 बार आपने साफ किया मशीन को तो पंदरा हजार का डेड़ लाग का खर्चा आया सपोर्ज तो एक बार के लिए दस जार पंदरा बार मशीन को साफ किया तो डेड़ लाग का खर्चा आया तो एक बार के लिए दस जार तो दस बार साफ किया तो एक लाग का खर्चा पांच बार साफ किया 50,000 समझ मैं आगी बाद देख तो आप A में Direct बाद दोगे 1,0,000,000,000,000,000 C में नहीं बाद होगे आगी बाद सान्न यह ऐसे बाद रहे हैं ठीक है भी तो मैं इसको बोल देता हूं Activity इसे मैं बोल देता हूं Activity इसको बोल देता हूं Basis इस अधार पर बाटोगे direct to product यानि cost driver यानि cost driver सर जी यह में ध्यान लखने पड़ेंगे क्या normal question में दियो होंगे पट फिर भी आपको समझना तो चाहिए न ठीक है भई stores का खर्चा stores का आप store की पर की salary होती है store का rent होता है नहीं, तो क्या करते है पर वहाँ से metal की requirement आ रही है चलो भी भीजो तो जिस product के लिए जितनी जादा बार मैं मंगा रहा हूँ यानि store उसके लिए उतना खर्चा करता है तो क्या base मनना चाहिए number of requisitions number of requisitions समझ रहे हो यह दिमांगे बताने देना असर ऐसे base तो हमने ओवरेट में मिलिये थे वो base लेकर आपने क्या करा department में डाल दिए department में डाल दिए और department के सारे खर्चे जोड़कर एक rate से बाट भी प्रोड़क्ट पर तो product पर तो गलत आगे ना अब यहाँ base लेकर direct product पर डाल रहे हो समझने आगे number of रिक दिल समझते हो ना कि production department जितनी बार store से माल मंगाएगा ठीक है भी या फिर हम कह सकते है number of batch number of batch जिसमें बनाते हैं goods raw material बलब एक lot में 100 बना रहे हैं 200 बना रहे हैं तो जितने जादा lot में बना रहे हैं material handling material handling का मतलब material को जब हम handle करते हैं पर dealer है तो store का ही part but special vehicle दिया हो यह भी store का rent अलग है storekeeper की salary अलग है material को handle करने का खर्चा अलग है तो हम देखेंगे कि अच्छा material को handle करने के लिए अलग से बना है तो जिस product में जादा heavy material है उसके लिए खर्चा ज्यादा उसके लिए खर्चा ज्यादा यानि weight of quantity of raw material नहीं ठीक है in production in product यानि किसी भी product में अगर raw metal का weight ज्यादा है तो उसके लिए ज्यादा खर्चा होगा कई बार weight ना हो तो फिर cost ले लेंगे इसका अलग सब में weight बराबर rate के साब से charge कर लो फिर आप ठीक बात है भी फिर आप rate के साब से charge कर लो ठीक है हाँ जी ordering का खर्चा ordering receiving material cost ordering कहें या receive कर रहे है material बता हो जाँ रहाँ अब तो आप समझदार हो गए material का order दिया है मैं receive कर रहा हूँ तो जिस product के लिए मैंने ज्यादा order दिये उस पर मैं ज्यादा बार खर्च करूँगा बार समझ रहे हो जैनि number of purchase order number of purchase order number of purchase order समझ गे जैसे मैं कहाँ A है B है इसके मैं बना रहा हूँ 10,000 इनिट इसके बना रहा हूँ 20,000 इनिट ठीक है इसके लिए मैं supplier को एक order देता हूँ बस और इसके लिए मैं 9 order दे रहा हूँ बास समझ में आगे तो 10 बार order का खर्चा जो होगा वो 1 इस टू 9 के रिश्ट में बढ़ जाएगा ऐसे कहने जाएगा ठीक बात है वे या है activity के साब से खर्चे या हमारे activity के साब से खर्चे अगर को मशीन का खर्चा है तो वो बात दो मशीन आवर के साब से बात दो असेंबली का कोई खर्चा आता है मान लो ठीक है भी तो जितने असेंबली कमीनी क्या होता है तो बासिकल बना रहे हैं लाबी हैंडल कवर रेम ये सारे नहीं टॉय बना रहे हैं इसके डिफरेंट पार्ट्स वाशिंग मशीन बना रहे हैं तो इसके डिफरेंट पार्ट्स जिस product में ज्यादा parts हो लिए उसी में paint का खर्चा भी ज्यादा आएगा identity cost ठीक है number of parts number of parts सूपर विजन का हर्चा ये लेबर आवर्स आव दा प्रोड़क्ट लेबर आवर्स आव प्रोड़क्ट और ये बास समझ में हाँ दी कलीर है तो इस तरीक एक हमार पास डिफरेंट बेसीज होते चले जाएंगे ठीक है रिलेटिड बेस देखने है मुझे मुझे रिलेटिड बेस देखने है ठीक है चल इसको एक बन नोट कर लो जल्दी से अच्छा ऐसे ही इंस्पेक्शन का खर्चा इंस्पेक्शन का खर्चा पार्च बना लीगे नेसे पहले इसको इंस्पेक्शन करोगे इस प्रोड़क नंब़्ध ओफ इंस्पेक्शन जिस product को मैं करता हूँ यार तो भेज दो इसमें inspection के आवश्यक्ता नहीं है तो उस पर नहीं जाएगा ठीक है अचा कई बार inspection बराबर तो होते हैं पर किसी में time जाजा लग जाता है वेज़ेस मैं बात करूँ A में भी 10 inspections और B में भी 10 inspection पर A के 1 inspection पर 10 गहंदे लग रहे है तो 100 गहंदे हो गए B के 1 inspection पर 50 गहंदे लग रहे हैं तो 500 गहंदे हो गए तो cannot जाcent यहां तो inspection भराबर पर इस तरह दे रिलेटिट बेस मुझे देखने होते हैं अब इसमें हम क्या करते हैं प्रोड़क्त की कॉस्ट के लिए दो स्टैप होते हैं ठीक है in ABC for calculating for calculating product cost for calculating product cost ठीक है we should follow the following steps okay first banate हम cost pool first banate हम statement of cost pool first banate हम statement of cost pool second banate हम statement of cost okay अब cost pool कैसे बनाते हैं वो देखे जड़ा फटा फट से आजी cost pool कैसे बनाओंगे अब आप देखो धान से cost pool बनाते हैं हम सबसे पहले लिखते हैं overheads इसको बहते हैं overhead distribution चार्ट यहां लिखते हैं overheads ठीक है name amount cost pool का दूर्शन आपके लिखते हैं distribution of overhead ठीक है basis इस नमबर ओफ एक्टिविटी ओके राइट कॉस्ट पर कॉस्ट ड्राइवर यही कॉस्ट पर अक्टिविटी चली मालो मैं कहता हूं setup का खर्चा है suppose setup का खर्चा है ठीक है suppose setup का खर्चा है example लेके चलते हैं एक लाग रुपे यहनी oiling cleaning greasing ठीक है साफ सफाई कैसे बाट होगे number of setup number of setup अलग कितनी बार मैंने machine को साफ किया ठीक है अब वो दिया होगा ध्यान से देखना ज़रा कितनी बार मैंने machine को साफ किया ठीक है एक के लिए मैंने 10 बार साफ किया बी के लिए 20 बार साफ किया और सी के लिए 70 बार साफ किया आज़से न क्या करें टोटल मिलाकर हमने 100 बार machine को साफ किया 10 बार A के लिए 20 बार B के लिए 70 बार C के लिए तोटल 100 बार मशीन को साफ किया तो अब क्या कहोगे आप ये कहोगे भई कि 1 लाख रुपे का खर्चा 100 बार के लिए 1 लाख रुपे का खर्चा 100 बार के लिए तो एक बार के लिए कितना हो गया 1000 रुपे पर activity यह नहीं एख़ार रुपए कलाया है पर activity ओ एक हजार रुपए कलाया है पर activity तो A में कितना जाएगा दास रुपे इंटू हजार B में किता जाएगा 20 रुपे इंटू हजार C में किता जाएगा 70 रुपे इंटू हजार बात समझ में आगे cost per activity कैसे निकाली हम ने overhead of the activity divided by number of times the activity occurred तो यहां गे cost per activity, फिर cost per activity को multiply करा number of activity for the product तो प्रोटक्ट पर बर्ड़न आगे तीक बात है आप एक मिनिट आगे खर्चे चलेंगे हमारे स्टकीन मिरेपास आएगा कोस्ट स्टीनेन्ट अपCosed यहां जा आएगा मिरें बस्टेटमेंट अफ कोस्ट आप आप प्रोड़क्ट मेरा होगा ए मान लो बी मान लो सी total मैटरियल आपके पास identified होगा कोई लड़ाई होती नहीं है मेटेरल मेरे पास अइडेंटिफाइड होगा लेबर मेरे पास अइडेंटिफाइड होगा अब ओवरेड्स ओके आज यह कर रहे हैं मैं एस पर एबी सी दाना तो यहां लिखेंगे एस पर एबी सी । सेटब का खर्चा कैसे बाटर है number of setup देखो जाँ से फ़र एगजामपल क्या कहूँगा मैं क्या कहूँगा यहां पर 1000 रुपे पर क्टिविटी यानी 1000 रुपे पर set up 1000 रुपे पर set of ठीक है? तो 1000 इंटू 10 1000 इंटू 10 A में आजाएगा 1000 रुपे एक साटप का खर्चा, 10 साटप का 1000 रुपे इंटू 20 साटप 1000 रुपे इंटू 30 साटप बलो संद महाँ आगे भाद ये पूरा खर्चा मेरे पास आगी जो मुझे बाट ना था एक लाग पुपे फॉर्मुले के साथ से चलोगे तो क्या कहेंगे हम cost per activity मैंने कैसे निकाला है cost per activity मैंने कैसे निकाला है cost per activity हमने निकाला है overhead of debt activity overhead of debt activity divided by number of times divided by number of times occurred debt activity in the period in debt period उस period में वो activity कितनी बार occurred हुई मालूम में महीने का खर्चा ले रहा हूँ तो महीने के activity साल का खर्चे ले रहा हूँ साल की activity ठीक है यह जगा cost per activity जब आपने का setup का खर्चा आया एक लाग रुपे 100 बार के लिए तो आपके पास आगया 1000 रुपे पर setup 1000 रुपे पर सेट ठीक है अब इसके बाद ठीक है cost of overhead for product for product कैसे का होगे cost per activity cost per activity आगई cost per activity multiply number of activity आज़ समझना number of activity यहां total आ रहा है total number of activities total number of times occurred that activities that activities ठीक है यहां पर number of activity ठीक है consumed in a product मैंलब 1000 रुपे एक activity का खर्चा तो number of activity किते हागे 10 तो आ में आ जाएगा ठीक है 1000 पर activity number of activity 20 तो B में आ जाएगा 1000 पर activity number of activity 70 तो C में आ जाएगा बोलो समझा आगे बात भी तो यह हमारा process रहेगा तो तीन parts में आपको समझा दिए ऐसी सारे खर्चे बाटने हैं मुझे ऐसी मुझे सारे खर्चे बाटने हैं ठीक है भी चलिए एक बार इसको पहले आप नोट कर लो सीख में इसमें फिर में आगे चलता हूँ करो जल्दी हाँ जी ऐसी अगला खर्चा है का inspection मान दो अब इसी के विए प्लाग बढ़ना है pattern clear हो क्या inspection का खर्चा number of inspection मतलब department में नहीं बटेगा direct product पर जिस product में जितनी ज्यादा inspection उस product में inspection का खर्चा होतना ज्यादा भी मान लो आप कुल मिलाकर 20,000 पे खर्च कर रहे हो एक पीरिड में है ना और तीनो product के लिए आप जब inspection कर रहे हो तो आप कह रहे हो कि भी मैंने ना 100 बार inspection करा A में ठीक है 200 बार inspection करा B में यह तीस एर ले ले लेते हैं एक मेंट और C में मैंने inspection करा ही नहीं जुरूत ही नहीं थी मुझे ना तो आपको को सर्थ सिंपल दी बात है 300 बार inspection किया है ठीक है तो 30,000 का खर्चा 300 बार के लिए A divided by B तो 30,000 का खर्चा ना 300 बार के लिए तो एक बार के लिए कितना ठीक है एक बार के लिए कितना 100 पे 100 पे per inspection 100 पे आगया per inspection 100 पे आगया per inspection ठीक है तो अब 100 पे इंटु 100 पे A में चला जाएगा 100 पे इंटु 200 B में 100 पे इंटु 0 C में आगे बात समझ में इल्को कि देखो कितना सिंपल है 100 रुपेज इंटू 100 है ना 100 रुपेज इंटू 100 ठीक है A में 100 रुपेज इंटू कितनी अक्टिविटीज है B में 200 B में 200 C में नहीं है तो कुल मिलाकर 30 रुपे बाट दिया आपने That is called inspection That is called inspection बात समझ में आगे मलब यह pattern रहेगा आपका ठीक है भी तो इस तरह से हम खर्चे सारे बाटते चले जाएगे बेच से समझ मांगे Clear part भी तो यह सारे खर्चे हम इस तरीके से बाटते चले जाएगे ठीक है और यहाँ पर हमार पास आजाएगी cost यहाँ पर हमार पास आजाएगी cost ओके फिर quantity से divide कर दोगे परिनिट आजाएगा टोटल कॉस्स डिवाड़ीड बाई quantity टोटल कॉस्स डिवाड़ीड बाई quantity ओके तो आजाएगे लास्ट में cost परिनिट यह मेरा ए यह मेरा बी ओके चलो अब एक बार इसको नोट कर लो फिर आप हम इस पर question करते हैं आगे चले चले बेटा question number 5 एक बार read करो वीडियो को pause करके ताकि आप एक बार पढ़ो फिर जब हम पढ़ाएंगे तो समझ में आ जाएगा ठीक है करो question number 5 चले बेटा यह question number 1 है आपके study material का practical problem में page number 5.3 पर यह आपके study material पर page number 5.3 पर practical question में self examination वाले होते हैं उनका question number 1 है ठीक है बिल गया चल अब एक बार देखते हैं क्या करते हैं और हमारी study material में question number 5 चलो ओके हमारी study material question number 5 और institute के study material का question number 1 page number 5.3 पढ़े हैं चलो क्या कहता है यह wool mark limited manufacturers three type of product PQR तीन product बनाते हैं अब इनके लिए data दिया है period का machine hours per unit जहां से पढ़ना बहुत असान है बस पढ़ना ध्यान से हैं एक unit को बनाने में machine के 10 गंटे लगेंगे अठाना चौधा बहुत बढ़ी हैं labor hours per unit labor चार गंटे लेगा बारा आट इन लेबर के हैं overheads on basis of machine hours इसका मतलब है मैंने सारे खर्चे जानते सो ना पीछे जाओ जारा rent electricity ठीक है salary depreciation वो बाट दियोंगे department में service में भी service के production में फिर जब production के सारे खर्चे आगे होंगे ना वो machine hours पर बाट रहा हूँ है ये कह रहे हैं ठीक है machine hours rate of overhead छे रुपे पर आवर इसका मलब current system में हमारे पास machine hour rate कितना आ रहा है छे रुपे ए घंटे का ए घंटे का छे रुपे तो ये छे रुपे कैसे आया होगा all overheads divided by machine hours all overheads divided by machine hours तो छे रुपे आया होगा है ना भी ठीक है अच्छा लेबर करेट है बीच रुपे चल तो हम machine hours निकाल लेंगे कैसे देखो एक बनाने में दस घंटे चाहिए तो तीन जार में तीस जार एक बनाने असी जार घंटे आ गए ठीक है भी तो टोटल में लाकर नभ्य और तीस एक बीस और यह ओगे चारला घंटे तो इसका मतलब ओवरेट का खर्चा आ गया 24 लाक रुपे ठीक है चलो कंपनी प्रपोजिस तो यूज एक्टिविटी बेस कॉस्टिंग एक्टिविटी अनलिस उसने बाई दे दिया लोग ही लोग क्या कर रहे है बैच साइज अप्सोड ध्यान से पढ़ना बैच का साइज मतलब डेड़ बार मचीन में डालो गया थेक है तो डेड़ सो यूइनिट एक बार में डालूगा बैच साइज समझ में आगे ना जैसे मम बनाते है कि घृच ब्यार पेल्यान का बैच बनाते हैं कि इस ग्रुप में इतने बच्चे यâu यह बैच साइगा यानि 500 student का एक batch ऐसे कह देते हैं तो 1500 unit का एक lot हो गया इसका बनाने तो 3000 तो 1500 unit जब एक बार बनाऊ गई फिर अगले बार 1500 बनाऊ गई size है यह length है यानि हर बार machine में 150 डालूँगा बना यह machine है मेरे पास मेरे पास जैसे यह machine है मेरे पास जैसे यह machine है अब इसमें मैंने 150 इन्हें डाल दिया पी के ठीक है बन गए एक बार में इससे दादा नहीं बनेंगे क्योंकि machine इतनी बड़ी नहीं है ना फिर अगली बार फिर 500 डाले फिर बन गए फिर अगली बार 500 डाले फिर बन गए एक बार में मैं मशीन में 100 पता से ज्यादा नहीं राव सकता पी प्रोड़क के एक मशीन इतनी मोटी नहीं है यह मत्ता हुआ तो मुझे बनाने 3000 तो बताओ कितनी बार मैं पी के यूनिट बनाऊंगा यानि 3000 डिवाइड बाई 500 तीन जार डिवाइड बाई 500 कितने आगए इसका वला 20 बार मैं मशीन को साफ करूँगा ऐसे कहलो यानि 20 सैट अप हो गए बात समझ में आगे ऐसी 500 एक बार में बनाऊगे 500 एक बार में बनाऊगे तो 5000 को बना ले के लिए कितनी बार मशीन को साफ करूँगे कितनी बार 10 बार 1000 एक बार में बनाऊगे 20 बार बनाने के लिए 20 बार मशीन को साफ करूँगे ठीक है चले batch का size का वाला length इतने unit एक बार में बन जाएंगे number of purchase order अचा एक batch एक batch के लिए तीन order तो मानलो P के लिए कितने lot बना रहे हैं P के लिए कितने lot बना रहे हैं P product के लिए हम कितने lot बना रहे हैं नहीं बहें 20 lot यानि 20 बार मैं P product का काम कर रहा हूं तो एक lot के लिए तीन बार खरीद रहे हो तो 20 के लिए आप 60 बार खरीद होगी ठीक है number of inspection per batch यानि एक batch बन गया 500 unit का एक batch बन गया लौबई चेक करो फिर 500 का batch बन गया फिर एक चेक करो तो डेड़ सो इनिट का batch डेड़ सो डेड़ सो इनिट का एक batch तो उस एक batch उस एक batch को चेक करोगे फिर आप यह कहना जा रहें तो क्या कहना जा रहें number of inspections per batch नहीं एक batch के लिए 5 inspection तो कितने batch हैं मेरे पास 20 बैच हैं कुल मिला कर सो inspection हो जाएंगे ठीक है यहनि जब एक batch बन गया डेड़ सो इनिट का एक batch बन गया डेड़ सो इनिट का तो मैंने पांच बार उसको चेक किया तो 20 बैच बने तो सौ बर चेक किया होगा ऐसे ठीक है चलिए पार्ट अब आगे क्या कह रहा है वह total production overheads are analyzed machine setup का खर्चा 20% है total में से total मेरा खर्चा कितना है था मैंने अभी आपको बताया है 24 लाख चार लाख इंट उचे 24 लाख है न तो 24 लाख को 20% आया machine को setup का खर्चा बलब machine के साफ सफाई का खर्चा 20% ठीक है भी कैसे बाट होगे number of setup कैसे बाट होगे number of setup machine operation cost 30% है 24 लाख का 30% कैसे बाट होगे machine को operate कर रहे है यानि machine hours inspection cost number of inspection जितनी ज्यादा बार inspection करूँगा उतना inspection का खर्चा ज्यादा आएगा material procurement cost खरीदने का number of purchase order जिसके लिए ज्यादा order उसके लिए खर्चा ज्यादा ज्यादा जितने order ज्यादा दोगे ordering का खर्चा उतना ज्यादा आएगा अब क्या मांग रहे है calculate cost per unit of each product traditional method of absorbing all overhead on the basis of machine hours cost per unit ABC के साब से ठीक है भी तो सबसे पहले मैं basic data कठे कर लूँ इसमें ना सबसे पहले हम क्या करें basic data कर लिए ठीक है चले यह question number 5 है हमारे study material का okay और institute के study material का है question number 1 okay page number 5.3 यह institute के study material का page है हमारे study material का question number 5 तो सबसे पहले मैं काम करता हूँ basic data कर लेता हूँ पिर काम करनाशान हो जाएगा आपके लिए तो सबसे पहले指र था वो machine over rate सबसे पहले कारता हूँ machine over rate कितना आ यह machine over rate हाजी machine over rate कितना और यह देखो ज्ठाशेर पया है कि मशीन ओऔर यह कितना है हमारे पस हाँ जी मशीन आवरेट छेर पे पर आवर है मशीन आवरेट है छेर पे पर आवर दे रख था भाई ने कैसे निकालते हैं इसको अल ओबरहेट्स अल ओबरहेट्स ठीक है डिवाड़ेट बाई टोटल मशीन आवर्स डिवाड़ेट बाई टोटल मशीन आवर्स अब टोटल मशीन आवर्स निकाल लो मैं टोटल मशीन आवर्स निकाल लो ठीक है हाँ जी बताई जल्दी से टोटल मशीन आवर्स फटा फट एक एक बनाने में दस अठारा चौदा दस अठारा चौदा एक बनाने में इतने घंटे चाहिए, एक बनाने में इतने घंटे चाहिए, ओके, तो मैंने बनाई कितने हैं, जद देखे, तीनगेजार, पांचेजार, बीसजार, तीनगेजार, पांचेजार, बीसजार, ठीक है भी, चली, तो इसका हुलाद तीसजार घंटे तो, सारी, तीसर घंटे हाँ, ए में हो गए, अठार, एक, ठार घंटे, एक निट में है, तो पांचेजार में नब्यजार हो गए, एक में चौदा घंटे हैं, तो बीसजार में, दो लाख असी जार घंटे हो गए, तो टोटल मेरे पास हो गए, हाँ जी, चारला घंटे है, ओके, चली, यहां से आजागा, 6 रिपे पर गए, डिवाड़े बाई, चारलाख घंटे, तो ओल ओवरेट किते हागे मेरे पास, 24 रुपे, यहां गए, ओल ओवरेट्स, ओके, समझ आगी बात भी, तो 24 रुपे के सारे ओवरेट्स आगे, गलीर, 24 रुपे के सारे ओवरेट्स आगे, ठीक है, अब इसमें ब्रेक अप भी चाहिए मुझे, नहीं, देखो क्या-क्या ब्रेक अप है, जल्दी से, फटा-फट, हादी, ट्रेडिशनल में तो सारे गंटे मशीन ओवरेट्स से बाट रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, चलि, ब्रेक अप बताओ जारा क्या-क्या है, मशीन सेट अप का खर्चा, मशीन सेट अप का खर्चा, 20% है, ठीक है, तो टोटल ओवरेट्स मेरे पस कितने हैं, हादी, 24 लाख, टोटल ओवरेट्स है, 24 लाख रुपे के, तो 20% हो गया, मशीन सेट अप का खर्चा, कितना हो गया, हादी 4,80,000 ठीक है चलो फटाफट बताते हैं चले जाओ हादी मशीन ओप्रेशन 30% है मशीन ओप्रेशन 30% है 30,40,10 30,40 और 10 ठीक है तो यह हो गया 10% हो गया 2,40,000 है ना और एक नट चालिस परसंट 24,00,000 का 24,00,000 24,00,000 ठीक है इंटो 30% हो गया तो महरा 7,20,000 ठीक है 40% हो गया तुमारा 9,60,000 ठीक है भी चले अब यह एक पर कटेकरी लिख लो जाना 30% किसका है machine operation, inspection, machine operation, machine operation, फिर inspection और फिर material procurement, material procurement ओके 100% हो गया चले अब हाथ क्याथ बेस लिख लेते हैं कैसे बाट हो के ज़र फटा फटा बताओ सोचो machine setup यह नहीं setup क्या होता है oiling cleaning greasing machine को साफ करते हैं नहीं तो जितनी जादा बात साफ करो गो उतना खर्चा आएगा number of setup, number of setup, okay चले, machine operation operate कर रहे हैं, machine hours जितने ज्यादा घंटे machine काम करेंगे, operation का खर्चा उतना ज्यादा आएगा inspection, number of inspection, जितनी बार inspection जिसमें ज्यादा करोगे, उस पर उतना बर्डन ज्यादा आएगा procurement, material procure कर रहे हैं, जितनी ज्यादा बार, यहनी number of order number of order, जितने ज्यादा बार order दोगे, उतना procurement का खर्चा ज्यादा आएगा clear part 2, अब एक एक करके base को देख लेते हैं, चले, एक बार इसको नोट कर लो जल दीजा, फटा फट से चले बेटा, अब number of setup का meaning क्या होता है, अच्छी तरह समझो, setup का बार, इसको हम क्या करते हैं, अपनी भाशा में, कितनी बार मैंने machine को साफ किया है, number of times, machine, number of times, machine, ठीक है, was cleaned, कितनी बार मैंने machine को साफ किया है, कितनी बार मैंने machine को साफ किया है, यह तो मतलब हुआ, how much times the machine was cleaned, machine hours विलको ठीक है, number of inspection, कितनी बार, inspection करे, कितने purchase order दिये, अब एक एक करके जरा, समझे, पहला, number of times, machine was cleaned, सबसे पहला ध्यान से देखो, कितनी बार मैंने machine को साफ किया है, ठीक है, कितनी बार मैंने machine को साफ किया है, देखो जरा ध्यान से, क्या करना चाहते हैं, यह, batch size, batch size का मतलब, एक lot में 1,500 unit बना रहा हूँ, ठीक है, और बनाने कितने है, 3,000, तो जितनी बार बनाऊँगा, उतनी बार साफ करोंगा, समझे के बाद देखो, जितनी बार बनाऊंगा उतनी बार साफ करूंगा तो batch size यह यह batch का size, यह नहीं length, ठीक है? लेनि लेन्थ मतलब एक लोट में एक बार देट सो उनिट बना रहा हूं इसका मीनिंग क्या हुआ एक बार एक बार में हम 150 उनिट बना रहे हैं 150 उनिट बनाते हैं तो जब 150 बनाते हैं तो हर बार सफाई कोगी ना Every time the machine was cleaned ठीक वे Every time the machine was cleaned ठीक बात है तो बना कितने रहों मैं quantity देखूं अगर मैं इसकी तो बना कितने रहों quantity मैंने उपर भी देखी है शाय देखो न 3000, 5000, 2000 है न 3000, 5000, 2000 3000, 5000 2000 मेरी बार समझ में आ रही है इसका मिनलाब 1500 उनिट को बनाने में एक बार क्लीनिंग होती है यह न 1500 उनिट को बनाने में एक सेट अप यह कोगे आप 1500 उनिट को बनाने में 1500 उनिट को बनाने में हुआ ठीक है एक सेटप एक बार कि लिए तो तीन जार को बनाने में कितने सेट अप ज़र बता हूँ नमबर ओफ सेट technologies आ जाएंगे मारा नी डेड सो बनाने में एक बार मशीन को साव तो तीन जार को बनाने में कितनी बार आजी 20 बार 500 unit बार बनाऊंगा एक बार में एक बार सफाई करूँगा फिर 500 बनाऊंगा फिर एक बार सफाई तो ऐसे 5000 को बनाने में ठीक है कितनी बार machine के सफाई होगी 10 बार यह दिनी 10 number of setup होगी ठीक है ऐसे यह 20,000 divided by 1000 कितनी बार 20 बार तो कुल में लाकर 50 बार मशीन की सफाई हुई है ना तो खर्चा आया 4,80,000 एक बार का कितना 20 बार का A में P में 10 बार का Q में 20 बार का R बोलो बासन में आगे भी ठीक है क्लीर है चले मशीन अवर्स बेही रख़े हैं मजहे मशीन अवार्स में निकाल भी लिए मशीन अवर्स यह रहे ना यह रहे मशीन अवर्स ठीक है यह तो होई गया, चले, आगे चले हादी number of inspections number of inspections number of inspections number of inspections कितनी है हँ हमारे पास देखाए अरवट हट किया कितनी बार मैंने मुझेड़्ेक किया क्या किन चार्ग है वह नंबर ऑफ इंस्पřैक्शन के लिए नंबर ऑफ एंस्पैक्शन पर बैच जुसक्त थाए एक दर्द सो इनिती का है प्श्रेख कर रहां है एक बैच जो डेड़ सो इनिट का है उसको मैं एक बार चेक कर रहा हूं नहीं दूसरी बार फिर चेक कर रहा हूं फिर तीसरी बार फिर चौतरी बार फिर पांचरी बार ठीक बात है तो 1500 unit का जो एक batch है उसको मैं पांच बार चेक कर रहूँ तो number of inspection per batch है 5-4-3 number of inspection है 5-4-3 यह है per batch यह हमके per batch number of inspection है per batch batches कितने है बैच कितने हैं देड़्सो का तो साइस है ठीक है यानि नंबर और सेटप कर रहा नंबर और अफ बैच यानि 20 दस-20 वास दमें आगे डेड़्सो देड़्सो के 20 बैच है कि टेड़न सो एक बैच के एक बैच जो है एक बैच के लिए पांच बार इंसपेक्षन तो ठोटलकिक इंस्पेक्शन कितने आ गए है कि टोटल नंबर ओफ इंस्पेक्शन मेरे पास आगे सो चालिस और साथ बहुत समझ में आ गए है ठीक है टोटल नंबर ओफ इंस्पेक्शन सागे है ठीक है कि लिए रहे दोबार बता हूं एक एक बैच को पांच बार चेक कर रहा हूं है ना उस बैच में डेड़ सो है वह बात अलग है तो एक बैच को पांच बार तो बीस बैच है तो मैं सौ बार इंस्पेक्शन करूं टोटल में लाकर ठीक है भी चल अब अगला बताओ नंबर ओफ ओडर परचेज ओडर नंबर ओफ ओडर देखो कितने कह रहा है वह नंबर ओफ ओडर एक बैच में एक लॉट में जो डेड़ सो इनिट है वह तीन बार ओडर दे रहा हूं भाई दे जा भाई दे जा ठीक है यहने एक लॉट में जो डेड़ सो इनिट है वह तीन पर मंगा रहा हूं ऐसे डेड़ सो डेड़ सो के बीस लॉट है तो बीस लॉट के लिए मैं साठ बार ओर दे रहे हूं तो तीन दस आठ समझ गे भी तीन दस आठ क्या है यह परचेज ओर्डर पर बैच तो नमबर आफ बैच बीस दस बीस ठीक है तो टोटल ओर कितने हो गए एक बैच के लिए तीन ओर तो बीस बैच के लिए साठ ओर ठीक बात है ठीक है भी हो गया चलो अब क्लेर सारा कुछ अब आप आजाओ चल्दी से जरा फटफट से क्या करें हम हम हाँ जी अब फैर पार्ड पर आजाते हैं हो वह working पाड़ सबसे पहले बना लो कॉस्ट पूल कॉसट फूउर के कॉस्ट पूल बना लो आप इससर ए बीस है चलि overhead यह न, number amount, sorry अब बिलको simple है, amount number of activities sorry, basis basis ठीक है, number of activity cost per activity चली, सबसे पहला खर्चा कुन सा रहा है, मेरे पाद, दीको ज़राख, सबसे पहला खर्चा आ रहा है, machine setup का चली, अब cost उनल को, सबसे पहला overhead हमारे पास कौन सा है, हादी, सबसे पहला overhead आपके पास आ रहा है हादी, machine setup cost है ना, तो यही लेने हम, machine setup cost machine setup cost ठीक है, एक बार आप देहान से धीरी धीरे पढ़ना, जल्द बाजिक मत करना, यह आप फटा फट देखो, एक बार अच्छे देशन में आगे, फिर आप रेल बना सकते हैं, और समझे तो आई एक बार वो धीरे धीरे आएगा, setup का बार cleaning, ठीक है, अब उपर देख लेते हैं, cleaning का खर्चा कितना है, पहले हाँ से लोट कर लें, फटा फट से, जल्दी, machine setup का खर्चा, है ना, चार लाक स् Chemсыл, चार शोर गी, साथ बीस 960, दो चारिस, चार असी, साथ बीस, ठीक है, लेफ किस नोएज दो Fuj, 20, जल्दी है, operation, inspection, operation, inspection, operation, machine operation, inspection or procurement ओके है ठीक है टोटल में लाकर कितना आ रहा है है हाँ जी बोलो साथ आठाचर बारह और नो इस अदर चौविस लाख चलिए अब बताओ बेसेश मशीन सेट अप का खर्चा कैसे बाट हो गए नमबर ओफ भई मशीन को साफ किया तो कितनी बार नमबर ओफ टाइम्स मशीन वास क्लीन यानि नमबर ओफ सेट अप number of setup एक एक करके समस्ते हैं कितनी बार machine को साफ किया कितनी बार machine को साफ किया है है ना ठीक है बीस बार, दस बार, बीस बार पचास बार कुल मिलाकर सरजी कुल मिलाकर सरजी पचास बार machine को साफ किया है ठीक है पचास बार machine को साफ किया है जिसमें से 20, 10, 20, 20, 10, 20, इसको ऐसी दिखाना है? कोई दिक्कत नहीं है, यानि 20 बार P के लिए, 10 बार Q के लिए, फिर 20 बार R के लिए, तो 50 बार के लिए 4.8 बहुत सिंपल से बात है, 50 बार मशीन को साफ किया है, पूरे पीरेड में, 4.8 बहुत सिंपल से बात है, को साफ करने का खर्चा, बताओ कितना आएगा, है ना, ठीक है, A divided by B, cost per activity, तो 4.8,000 divided by 50, तो यह आगया, 9,600 रुपे, कितना आगया, 9,600 पर setup, पर setup, एक बार सफाई का खर्चा, तो 9,600 इंटू 20, 9,600 इंटू 20, ठीक है बहुत, कहां चला जाएगा यह, P में, 9,600 इंटू 10, Q में, 9,600 इंटू 20, R में, मैं हाथ की हाथ करता हूँ न, ताकि समझ आता चला जाए, cost sheet, direct product पर डालते हैं हम इसको बर्डर, direct product पर डालते हैं, ठीक है भई, तीन product है मेरे PQR, ओके, अब जल्दी से, cost sheet है नहीं material, ठीक है अब फटा पड़ देखो जल्दा question में material, यह तो दिया ही होगा, material, मेटल का खर्चा, 90 रुपे, 80 रुपे, 120 रुपे, 90 रुपे, 80 रुपे, 120 रुपे, यह पारिनिट है, यह आपका पारिनिट है, तो पारिनिट चलने दो अभी, labor, ठीक है, पारिनिट, जल्दी, labor का खर्चा, पर इनिट, हाजी, labor hours है पर इनिट, ठीक है, चार घंटे, पर rate कितना है, 20 रुपे पर आवर, तो चार घंटे इंटू 20 रुपे होगे, चार घंटे इंटू 20 रुपे होगे, ठीक है, चलो, अगला, हाजी, बारा, आठ घंटे, बारा घंटे, आठ घंटे, तो 20 रुपे पर आवर, 20 रुपे पर आवर, मेरी बास समझे में आ गए, तो ये मेरे पस कितना आ गया, ये मेरे पस कितना आ गया, 80 रुपे, 170, सारी, 80 लो ना, टोटल बाद में करना, ये हो गया 240, ये हो गया 160, चलो, अब एक काम करते हैं, इन दोनों को थो हम एड़ कर देते हैं, क्योंकि ये परिनीट है, ये आगया 170, ये आगया 320, ये आगया 280, ये आगया 280, ये इस काल्ड, प्राइम कोस्ट परिनीट, चलो, अब ओवरहेड ले लेते हैं, हम, अब ले लेते हैं, ओवरहेड, ठीक है, तो सबसे पहला क्या है, है मशीन सेट अप रहे हैं सबसे पहले क्या है मशीन सेट अप उन ज़ाना से नौन शरश्चे रुपे एक सेट अप का तो भाई 20 सेट अपका कितना नोज़ार 9600 रुपे एक सेट अप का 9600 एक सेट अप का है ना तो 20 सेट अप का कितना ठीक है दस सेट अप का कितना और 20 का कितना यह टोटल आ जाएगा यह मैं टोटल में रहना हूं बाद में डिवाइड कर दूँगा एक साथ ओके कोई दिक्कत नहीं है बहुत बढ़िया चलो मशीन ओपरेशन कैसे बाट होगे मशीन ओवर्स है ना टोटल मशीन ओवर्स कितने हैं अभी तो निकाले हमने मशीन ओवर्स मशीन ओवर्स हमने निकाले ना तीस ओजार नब्बे हजार दो लाक अस्टी ओजार चार लाक मशीन ओवर्स तीस ओजार नब्बे हजार दो अस्टी हैं तो टोटल में लाकर कितने घंटे हैं यह चार लाक तो 4,000,000 गंटों के लिए 70,000 आया एक घंटे पर कितना खर्चा आया ठीक है 720 आया है 4,000,000 गंटों के लिए तो एक घंटे के लिए कितना आया एक रिपैस सी पैसे पर मशीन ओवर खिल्कों सेखे अब एक पैसे पैसे एक घंटे का तो 30,000 गंटे का P में 90,000 गंटे का Q में 200,000 गंटे का R में हो गया क्लिए तो एक पैसी पैसे इंटू एक पैसी पैसे आगया पर आवर मशीन ओपरेशन एक पैसी पैसे आगया पर आवर एक पैसी पैसे आगया पर आवर ठीक है अब तीस हजार ठीक है भी किते घंटे हैं देखो जरा नब्बे हजार दोला कस्ती हजार नब्बे हजार और दोला कस्ती हजार ठीक है राइट भी अब एक मैट यह आगे तुमारा पास अमाउंट निकलते चलना चलो चली अब अगला देखो है आज इंस्पेक्शन का खर्चा नंबर ओफ इंस्पेक्शन नंबर ओफ इंस्पेक्शन कितने इस्पेक्शन है कितने इस्पेक्शन है कितनी बार हमने इस्पेक्शन किया है नंबर ओफ इस्पेक्शन यह आगे टोट चालिस साथ, दो सो बार, 200 बार मैंने इंस्पेक्शन किया है, 200 बार मैंने इंस्पेक्शन किया है, ठीक है, सो, चालिस और साथ, 200 बार का खर्चा नौ लाख साथ हजार, हादी, तो एक का कितना आ गया, 4800 रुपे, 9,60,000 divided by 200 तो यह आ गया 4800 per inspection तो 100 inspection का खर्चा आदि 100 inspection का खर्चा P में तो 4800 इंटु 100 4800 इंटु 100 inspection 4800 इंटु 100 एना 4800 इंटु 4800 इंटु कितना आ रहा है 40,60 क्लीर है चली calculation बाद में कर लेंगे अब आजाओ material procurement number of order कितनी बार आपने order दिए कितनी बार ओर दिए कितनी बार आपने order दिए है 320 बार ओर दिए 320 बार ओडर दिए है ठीक है 320 बार 60 100 160 320 बार ओडर कर दो 40 का खर्चा तो साड़े साथ रुपे पर ओडर हो गया अजी पी के तीन जार के लिए साथ ओडर है न तो साड़े साथ सो इंटू साथ साड़े साथ सो इंटू साथ समझ के बाद नहीं मैटिरियल प्रोक्यूर्मेंट साड़े साथ सो इंटू साथ है न साड़े साथ सो रुपे पर ओडर साड़े साथ सो रुपे पर ओडर सो एक्सो साथ सो एक्सो साथ होगे क्लियर चलिए अब ये टोटल करतो जल्दी फटाफट से बस सारे खर्चे बागतो दिये मैंने तो 9600 इंटु 20 अब जल्दी करो कैलकुलेशन 9600 इंटु 20 यह आगया आपका वस एक लाग बानवे हजार यह आगया एक लाग बानवे हजार का लिकूं मैं है लिख देता हूं ठीक है यह आगया शानवे हजार ठीक है यह आगया आपका 19200 इंटी से जार दोसों ठीक है अभी चलिए आप एक बाटोटल भी करके देखनें प्लस नाइन्टे सेक्स थाउजन प्लस वन नाइन्टी टू क्या हो रहा है मशीन सेट अप का खर्चा कितना था मेरा मशीन सेट अप का खर्चा शानवे सो इन्टू बीस क्या यह एक लाक बानवे हजार अब एक बार करें फटाफट करो एक रुपे असी पैसे इन्टू तीस अजार हाँ जी वन लैक सिक्स्टी टू थाउजन और दो असी पांच लाग चार अजार अब एक बाट टोटल कर लो इनका ठीक है पांच लाग चार अजार प्लस एक बासट प्लस फिफ्टी फोर थाउजन तो यह हो गया साथ लाग बीस हजार यह हो गया आपका साथ लाग बीस हजार चली अब यह हो गया आपका चार अजासी हजार है ना अड़ तालिस सो फॉर्टी एट अंडर इंटू चालिस एक बानवे और फिर साथ दोला कठा सी हजार प्लस एक बानवे प्लस चार सी नौ साथ ठीक है चली साढ़ साथ सो इंटू साथ पैंतालिस हजार पिचत्तर हजार और साथ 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 सो इंटू एक सो साथ यहां गया एक लाग बीस हजार ठीक है प्लस पैंतालिस हजार प्लस पिचत्तर हजार दो चालिस अ चली अ हाझे कितने हो गएंट जो चालिस प्लस नौ साथ प्लस साथ बीस प्लस चारस से ठीक है 24 लाग होगे बराबर चलिए अफटा फ़र जोर्टे चला जल्दी से हाज पी में कितने आए एक लाख बानवे हजार 1,92,000 ठीक है प्लस 54,000 प्लस चारस से प्लस 45,000 तो यह आगे साथ लाख इकत्र हजार यह आगे आपके साथ लाख इकत्र हजार एक बर कैल्कुलेशन पर बसा ठान देना है अज़ चानवे हजार प्लस एक बासट प्लस 192 प्लस पिचत्तर हजार पांच पच्चेस ठीक है आज़ी 1,92,000 प्लस पांच लाख चारह जार प्लस 288 प्लस एक लाख बीस अजार यह आगया ग्यारा लाख चारह जार ग्यारा लाख चारह जार चलिए 24,00,00 ठीक है भी चलिए अब पर यूनिट निकाल लो है अले यह आगया टोटल क्वांटिटी से डिवाइड कर दो आप इसको एक यूनिट कितने हैं मेरे पास देखो जार एक यूनिट अज़े तीन जार पांच जार चेंसर तीने-जार-ग्षाजार-ग्षाजार-ग्षाजार यह नहींड युनि मेथ क्लीनि ओवरहेड कॉस्ट पर इनिट ठीक है बी डिवरीट बैजी करो साथ लाग एकत्तर हजार डिवाइड बाई तीन हजार यह क्या टू फिफ्टी सावन पांच लाग पच्चीस हजार डिवाइड बाई पांच हजार एक सो पांच रुपे ग्यारा लाग चार अजार डिवाइड बाई बीस अजार तो यह आ गया पच्पन रुपे बीस पैसे ठीक है भी चले अब टोटल कॉस्ट नहीं कहा लों पर इनिट टोटल कॉस्ट पर इनिट इसको मैं लिग देता हूं डी ठीक है यह एनि ए प्लस डी कितने आई थे पर इनिट एक सो सत्तर रुपे प्लस डोसटावन एक सो सत्तर रुपे प्लस डोसटावन तो यह आगी चारसो सत्ताइस रुपे पर इनिट हादे तीन सो बीस रुपे मैट प्राइम को साइथे ना प्लस एक सो पांच चारसो पच्चेस 280 प्लस 55 रुपे 20 पैसे 335 रुपे 20 पैसे हो गया क्लिए चलिए अभी हो गया मेरे पास हाँ जी ABC का ओके चलो एक बार इस पर नोट कर लो फटा फट से जल्दी है अब हमें फिस पाल या पूच रहे है कोस पर इनिट बताओ ट्रेडीशनल मैंट से यहनि सारे खर्चे मशीन और एट से बातने हैं सारे खर्चे मुझे मशीन और रेट से बातने बिलको शिंप्ल है तो म क्या करेंगे आजी साकंड पार्ट में जो है डरक लेले स स्टेटमेंट आफ कॉस्ट स्टेटमेंट आफ कॉस्ट एक एस पर ट्रेडिशनल मैथट एस पर ट्रेडिशनल मैथट तो प्राइम कॉस्ट तो सेम होती है हमेशा उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो आप एस दिरिज ले लो प्राइम कॉस्ट पर इनिट कितने आरी थी देखो रफटाफट से 170, 320, 280, 170, 320, 280 ले ले 170, 320 और 280 रपे पर इनिट यही था है ना अब आता है ओवरेट्स यहां पर सारे खर्चे आपको मशीन ओवर्च के साब से बाटने है तो बिल्को सिंपल है सारे खर्चे कितने हैं हमार पास सारे खर्चे कितने हैं 24 लाग है सारे खर्चे 24 लाग है ना एक बर उपर चेक कर लो सारे खर्चे 24 लाग कितने हैं कैसे बाट होगे मशीन ओवर्च टोटल मशीन ओवर्च कितने हैं हमार पास 4 लाग है ना तो रेट भी आ रहा है नहीं नहीं नहीं, labor, labor, sorry, labor, वो कर रहा है, सारे खर्चे, traditional में कैसे बाफ रहे हैं हम, हाँ नहीं, machine hours के साब से बाफ रहे हैं, machine hours के साब से बाफ रहे हैं, तो total machine hours कितने आ रहे थे, मेरे बस वो देख लो, total machine hours, 4,000,000 रुपे, यह नो, तो basically rate ड़ाही रखा उसमें वैसे तो, बेसिकलिए अगर मैं बात करूँ तो रेट तो दही रखा था 6 रुपे पर आवर तो यहीं से डरेक कर लो आपको जुरूत ही नहीं 6 रुपे पर आवर ओवरेट का खर्चा कितना है 6 रुपे पर आवर पर मशीन आवर, 6 रुपे पर मशीन आवर, 6 रुपे पर मशीन आवर, नहीं, तो एक बनाने में कितने घंटे लग रहे हैं, हम उदेख लो, आजी, 10, 18, 14, 10, 18, 14, यहां से, कल्कुलेशन आज़े कि 60 रुपे, 108, 14, ठीक है बिटा, चलिए, यह मेरे पास कॉस्ट आगे, 230 रुपे, हाली, 428 रुपे, और यहां गी आपकी, 374 रुपे, ठीक है, यहां गी, टोटल कॉस्ट पर इनिट, एस पर ट्रेडिशनल, तो दोनों में फरक आ रहा है, पी की कोस्ट, 230 रुपे आ रही है, ट्रेडिशनल से, जबकि ABC से, 427 रुपे आ रही है, है ना, क्योंकि कोस्ट, 423 रुपे आ रही है, जब किया 425, यह 304 जब किया 335, तो यह डिफ्रेंस, इसलिए आ रहा है, क्योंकि, क्योंकि P product में activity ज़्यादा consume हो रही है P product में activity ज़्यादा consume हो रही है और activity के साब से खर्चा है इसलिए हमारा फरकार है अब इसको note को लिए एक बार